अब यहाँ पे हमारे पास एक word problem है जिसको हमें सॉल्व करना है। तो जब भी exam में आपके पास कोई word problem आए तो उसको ध्यान से पढ़िए और पढ़ते time ज़रूरी चीज़ों को अंडरलाइन करते जाइए। चलिए जैसे कि यहाँ पे इसको पढ़ के देखते हैं। Places A and B are 100 kilometre apart. दो प्लेस थे ए और बी। चलिए साथ ही साथ हम इसको इमेजिन करते जाते हैं। एक प्लेस है यहाँ पे ए, दूसरा प्लेस है यहाँ पे बी, और इन दोनों के बीच की जो दूरी है, इन दोनों की बीच की जो दूरी है वो 100 100 किलोमीटर के बराबर है on a highway. One car starts from A. अब यहाँ पे पॉइंट ए से एक कार, मान लीजिए एक रफ स्केच हम बना देते हैं कार का, एक कार यहाँ से चलती है एंड अनदर फ्रॉम बी, और बी से भी एक कार यहाँ से चलती है, बी से एक कार यहाँ से चलती है at the same time, same time पे चलती है, ये बहुत ज़रूरी है, सेम time पे दोनों कार चलती है, लेकिन किस direction में चलती है, किस speed से चलती है, ये सब हमें पता करना है। तो चलिए क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। If the cars travel in the same direction, अब ये कार सेम direction में चल रही है, तो सेम direction मतलब चलिए हम मान लेते हैं कि दोनों कार इस direction में, इस लेफ्ट की तरफ दोनों कार सेम time पे चलने लगी। एट डिफरेंट स्पीड्स, इन दोनों का speed डिफरेंट है। जैसे कि मान लेते हैं कि कार ए कुछ ए किलोमीटर्स पर आवर से चल रहा है और कार बी कुछ बी किलोमीटर्स पर आवर से चल रहा है। मैंने किलोमीटर पर आवर लिया, मीटर पर सेकेंड इसलिए नहीं लिया क्योंकि यहाँ जो हमें distance दी हुई ये भी किलोमीटर्स में ही दी हुई है और बाकी आगे टाइम्स वगैरह भी आवर्स में है, तो इसलिए speed को किलोमीटर पर आवर में ही हमने ले लिया। और दिया हुआ है कि दोनों डिफरेंट speed पे चल रहे हैं, तो इसका speed हमने मान लिया कुछ एक किलोमीटर पर आवर होगा और इसका speed कुछ बी किलोमीटर्स पर आवर होगा। If the car travels in the same direction at different speeds, they meet in 5 hours. अब ये दोनों कहाँ पे मीट करेंगे? तो मान लीजिए आगे जाके यहाँ पे ये कोई पॉइंट है यहाँ पे सी, जहाँ पे दोनों कार, जहाँ पे मान लीजिए दोनों कार यहाँ पे आ गए और मीट करने, तो इस पॉइंट पे दोनों मीट किए, तो ये जो ए है कार ए, वो सिर्फ इतनी distance चल रहा होगा और ये जो कार, इसको चलिए हम किसी दूसरे कलर से शो कर देते हैं, ये जो मेरा कार ए है वो सिर्फ इतना distance चल रहा होगा, लेकिन ये जो कार मेरा बी है, कार बी है, वो पूरा इतना distance कवर करेगा, ये इतना distance कवर कर लेगा क्योंकि दोनों को मिलना है। अब चूँकि दोनों सेम direction में चल रहे हैं तो ये इधर की तरफ चलने लगा और बी भी इधर की तरफ चलने लगा, तो कुछ time बाद दोनों मान लीजिए यहाँ पे मिलेंगे और ऐसे ऐसे ये सिचुएशन होगी। They meet in 5 hours, और ये, ये जो मिल रहे हैं ये 5 घंटे बाद मिल रहे हैं। यहाँ पे वो लोग सेम time पे चले, 5 घंटे बाद ए सिर्फ यहाँ से यहाँ तक पहुँचा और बी यहाँ से यहाँ तक पहुँच गया सेम time में।
ठीक है, ये पहली सिचुएशन हो गई। अब फिर आगे क्या दी हुई है, if they travel towards each other. अब सिचुएशन थोड़ा चेंज कर दिया गया है। मान लीजिए फिर से हम सिचुएशन को एक बार ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। ये था मेरा ए, ये था मेरा बी, इन दोनों की बीच की दूरी है, इन दोनों की जो बीच की दूरी है वो है 100 किलोमीटर्स। यहाँ पे है मेरा कार ए, यहाँ पे है मेरा कार बी, और अब ये दोनों एक दूसरे की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं टुवर्ड्स ईच अदर। ये इधर और ये भी इधर आ रहा है। They meet in 1 hour. अब ये सिर्फ एक घंटे में मिल जाते हैं। तो मान लेते हैं कि ये लोग कुछ, कुछ इस पॉइंट पे, कुछ इस पॉइंट पे, चलिए ये मान लीजिए मेरी पॉइंट सी, इस पॉइंट पे ये दोनों मिल रहे हैं, पॉइंट सी यहाँ पे ये दोनों मिल रहे हैं, तो यहाँ मेरी कार ए आ जाएगी, यहीं पे मेरी कार बी भी आ जाएगी, दोनों यहाँ पे मिलेंगे और एक घंटे बाद ये मिल रहे हैं। यानी कि जब वो यहाँ पे मिलेंगे तो कार ए जो है वो इतना distance ट्रैवल कर चुका होगा और कार बी जो है वो इतना distance ट्रैवल कर चुका होगा। अभी भी इसकी speed जो है, ए की speed तो हमारी एक किलोमीटर पर आवर ही है और बी की speed हमारी B kilometres, B kilometres per hour हमने मानी है। तो ये यहाँ पे एक घंटे बाद मिल रहे हैं 1 आवर, और ये यहाँ पे 5 घंटे बाद मिल रहे हैं। तो ये सिचुएशन हो गई जो ये क्वेश्चन हमें बता रहा है। अब हमसे पूछा गया है कि what are the speeds of the two cars, कि इन दोनों कार के speed क्या है, जो कि हमने यहाँ पे ए और बी किलोमीटर्स पर आवर मानी है। तो अगर हम इस सिचुएशन को यहाँ पे ध्यान से देखें तो देखते हैं कि हो क्या रहा है और इसको हम Math की भाषा में कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए हम चीज़ों को रिलेट करने की कोशिश करते हैं। कार ए के लिए हमें पता है कि उसकी speed है, यहाँ पे उसकी speed हो जाएगी ए किलोमीटर पर आवर। कितने time बाद ये मिला, यानी कि 5 घंटे बाद ये मिला, तो इसने time कुछ लिया 5 आवर। तो एक बहुत फेमस फिजिक्स का फॉर्मूला है, एक बहुत सिंपल सी रिलेशन है कि distance जो होती है, distance होती है speed into, speed into time के बराबर, कि आप किस गति से आगे बढ़ रहे हैं, किस speed से आगे बढ़ रहे हैं, उसको अगर आप समय से मल्टीप्लाई कर दें time के साथ, जितना देर भी आप चले हैं, तो आपको आपका distance मिल जाएगा कि आपने कितनी दूरी कवर की होगी। अब अगर हम इस रिलेशन को यहाँ पे यूज़ करें तो distance हो जाएगी speed इंटू time के बराबर, यानी कि a kilometres per hour multiplied by 5 hours. ऊपर नीचे आवर से डिवाइड कर दीजिए तो ये हट जाएगा, तो मेरे पास आ जाएगा फाइव ए किलोमीटर्स, यानी कि कार ए ने फाइव ए किलोमीटर इतनी distance ट्रैवल की होगी। कार बी की बात करें अगर यहाँ पे, तो speed है इसकी बी किलोमीटर्स पर आवर, इसने भी 5 घंटे ही ट्रैवल की है क्योंकि 5 घंटे बाद दोनों मिल गए हैं, तो इसने कितने distance कवर की होगी, speed इंटू time, यानी कि बी Kilometres per hour times five hour. ऊपर नीचे मैं आवर से डिवाइड कर दूँगा तो ये हट जाएगा और मेरे पास आ जाएगा फाइव बी किलोमीटर्स, यानी कि इस बी वाली गाड़ी ने फाइव बी किलोमीटर्स ट्रैवल की होगी। अब यहाँ पे एक और जानकारी दी हुई है, ये है हंड्रेड किलोमीटर्स जो कि ए और बी के बीच की दूरी है। तो पाँच घंटे चलने के बाद बी ने जितनी दूरी कवर की होगी, यानी कि इतनी दूरी, उसमें से अगर मैं ये distance सब्ट्रैक्ट कर दूँ, यानी कि ए जितना चला था, तो मुझे उन दोनों के बीच की इनिशियल दूरी मिल जाएगी। ये पूरी दूरी में से ए जितना चला मैंने उतना सब्ट्रैक्ट कर दिया तो मुझे वापस से 100 किलोमीटर्स मिल जाएगा, जो कि हमें हमारा पहला इक्वेशन दे देगा। तो चलिए इस बात को यहाँ लिखते हैं। बी चला हमारा five five B kilometres, A चला मेरा फाइव ए किलोमीटर्स, तो इसमें से हम फाइव ए सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये distance जो होगी वो हंड्रेड के बराबर हो जाएगी। ये हमारी पहली रिलेशन आ गई। अब दूसरी सिचुएशन पे आते हैं। यहाँ अगर हम रिलेट करने की कोशिश करें तो ए, तो ये गाड़ी ए एक घंटे में जितनी दूरी तय करता है और ये गाड़ी बी एक घंटे में जितनी दूरी तय करता है, इन दोनों को अगर मैं आपस में जोड़ दूँ तो मुझे हंड्रेड किलोमीटर्स मिल जाएगा। अब ए की speed है एक किलोमीटर्स पर आवर, time इसने ट्रैवल किया वन आवर के लिए, तो यहाँ पे distance हो जाएगा speed इनटू time, यानी ए टाइम्स वन, यानी कि ए किलोमीटर ये कवर करेगा। उसी तरीके से बी की speed है यहाँ पे B kilometres per hour, time है इसका भी वन आवर, एक घंटे ये भी चल रहा है क्योंकि एक घंटे बाद दोनों मिल रहे हैं। तो यहाँ पे ये कितनी distance कवर करेगा, बी टाइम्स वन, यानी कि बी किलोमीटर्स। अब ए प्लस बी, इन दोनों ने जितनी भी distance ट्रैवल की उन दोनों को मैंने यहाँ पे जोड़ दिया तो मुझे मिल जाएगा इनके बीच की दूरी, यानी कि हंड्रेड किलोमीटर्स। ये मेरी दूसरी इक्वेशन हो गई। अब इन दोनों को हमें आपस में सॉल्व करके ये हमें एक pair of linear equation मिल गया, जहाँ पे हमें ए और बी को सॉल्व करना है। इस पहले इक्वेशन को अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे भी फाइव है, तो मैं फाइव को बाहर निकाल सकता हूँ, तो मेरे पास आ जाएगा five times B minus A equals to hundred. दोनों साइड अब अगर मैं फाइव से डिवाइड करूँ तो हो जाएगा B minus A hundred upon five, यानी कि फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और एक ज़ीरो, ट्वेंटी के बराबर। तो ये हमारी दूसरी इक्वेशन बन जाएगी। पहली इक्वेशन है A plus B equals to hundred, दूसरी इक्वेशन हो जाएगी B minus A equals to twenty. अब इसको जल्दी से सॉल्व करने का क्या तरीका है, यहाँ पे ए दिख रहा है, यहाँ पे नेगेटिव ए दिख रहा है, तो अगर मैं यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करूँ और दोनों इक्वेशन को मैं ऐड कर दूँ, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दूँ, तो मेरा ये ए, ए वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, पॉजिटिव ए नेगेटिव ए हट जाएँगे और सिर्फ मेरे पास बी वाले टर्म्स बचेंगे। तो चलिए करते हैं।
दोनों इक्वेशन को मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। तो a minus a like term से कैंसिल हो जाएँगे, b प्लस बी मुझे दे देगा टू बी इक्वल्स टू, दोनों को हम ऐड कर रहे हैं ध्यान रखिएगा, तो 100 प्लस 20 हो जाएगा 120। अब दोनों साइड में 2 से डिवाइड कर दूँगा तो b की वैल्यू आ जाएगी 120 बाई टू, यानी कि 60 किलोमीटर्स पर आवर के बराबर, यानी कि कार बी की speed थी 60 किलोमीटर्स पर आवर और कार ए की speed क्या होगी। तो आप किसी भी इक्वेशन में बी की वैल्यू डाल दीजिए और ए की वैल्यू निकाल लीजिए। जैसे कि अगर हम ये काम यहाँ पे करें तो हमारा है ए प्लस बी की वैल्यू आई 60 इक्वल टू 100, दोनों साइड अगर मैं 60 सब्ट्रैक्ट कर दूं तो ए की वैल्यू आ जाएगी 40 किलोमीटर्स पर आवर के बराबर, यानी कि ए गाड़ी ए की जो speed है वो है 40 किलोमीटर्स पर आवर और गाड़ी बी की जो speed है वो है 60 किलोमीटर्स पर आवर। और एक सेंस देने के लिए, एक छोटा सा सेंस देने के लिए कि हमारा आंसर आया है वो सही है, यहाँ पे अगर इस सिचुएशन को हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे हमको दिख रहा है कि सेम time में ए जो है वो कम दूरी तय कर रहा है, लेकिन सेम time में बी जो है वो ज़्यादा दूरी तय कर रहा है। यानी क्या कि बी की speed ज़्यादा होनी चाहिए ए की speed से, तभी तो वो सेम time में ज़्यादा दूरी तय कर पाएगा। तो अगर हम अपना वैल्यूज़ भी देखें तो बी की speed आई है 60 किलोमीटर्स पर आवर, जो कि ए की speed से ज़्यादा है, क्योंकि ए की speed है कितनी, 40 किलोमीटर्स पर आवर के बराबर।